तो आज हम बनाने जा रहे हैं झटपट बनने वाले समा के पुलाव, जिसे हम व्रत में भी खा सकते हैं। और दोस्तों, ये बिना किसी मेहनत के पाँच मिनट में तैयार हो जाता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने कढ़ाई चढ़ाई है और उसमें घी डाला है। जब घी गर्म हो जाएगा तो उसमें मैंने जीरा डाला है। इसके बाद इसमें चॉप की हुई हरी मिर्च और अदरक डालेंगे और इसको थोड़ा सा चलाएँगे और चलाने के बाद इसमें हम पानी डाल देंगे। अब इसमें चॉप करे हुई हरा धनिया डालेंगे और उसके बाद स्वाद अनुसार नमक और काली मिर्च को डालेंगे। जब ये बॉयल होने लगेगा तब हम इसमें आधा कटोरी समा के चावल डालेंगे। दोस्तों, इसकी क्वांटिटी आप बढ़ा और घटा भी सकते हैं। ये मैंने एक परसेंट के हिसाब से बनाया है। अब इसे अच्छे से चलाएँगे और चलाने के बाद ढक्कन को बंद कर देंगे और धीमी आंच पर 10 मिनट तक इसी तरह चढ़ा रहने देंगे और 10 मिनट के बाद हमारे समा के पुलाव बनकर एकदम तैयार हैं। दोस्तों, ये खाने में इतने टेस्टी लगते हैं कि लगता ही नहीं है कि हम व्रत का खाना खा रहे हैं। ये रेसिपी आपको पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।